बागलपुर के मुनी चक महले इस्तित लक्षपी अपार्टमेंट में लिप्ट तूट जाने के कारण अपार्टमेंट में काम करने वाली फुलो देवी गंबी रूप से घायल हो गई जिसे इलाज के लिए जबहार लाल नेहरू चिकिस्सा अस्पताल में भरती करवाया गया जहां उनकी हालत नाजुक बताई जा रही है अपार्टमेंट में जब फुलो का काम कर उपर मंजिल से लिप्ट के दुआरा वा उतर रही थी तब ही अचानक लिप्ट तूट गया और पर्थम तल्ले के बीच में आकर फज गया जिसके बाद अपार्टमेंट के लोग और जुआरा लिप्ट की ग्रील को काड़ कर महिला का रेस्क्यू किया गया लिप्ट गिरने के कारण महिला को गं। पीर चोट लगी जिसे इलाज के लिए बेजा गया है वहीं फायर बुण ुर्गेट की टीम लिफ्ट गिरने के कारणों का जाँच कर रही है आखिर कार हम लोगों ने जा करके थाने में कंप्लेंड किया साती साथ 5 विगेड में कंप्लेंड किया प्रार्थमी के लिए माया गंज ले जाया गया और वह अकेली ती जो कि लिफ्ट में काम करके गई और वह अनभीकी थी लिफ्ट परिचालन से उनको कोई जानकारी नहीं थी जिसके कारण यहाथसा होने की संभावना है और वह डिटेल में बता सकेगी मेरा नाम साहिलेश अभी शेक शार्मा हमी लोग ने कंपार्ट्मेंट करते हुए इसा के आप लोग जेख रहे हैं सभी लोग आए और करते हुए ग्रील को पुरा काटे ग्रील काटके पुरा जो करके उसको निकाला गया उसरा क्रिटकल जाल था दोनों ग्रील के पीच में वो महला पस्च शुकी थी अब हर खबर पर होगी हमारी नजार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा आपने मुबाईल पाद ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइव को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक यू